हे गाइस welcome और welcome back to my YouTube channel. So guys I hope आप सभी का एग्ज़ाम अच्छा रहा होगा। 18 अगस्त यानी कि कल को आपका उत्तराखंड LT का एग्ज़ाम था। I hope so आप सभी का बेस्ट गया होगा। तो देखिए, इसमें आपसे हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें कि आपका पार्ट वन और पार्ट टू दिया जाता है और दोनों को फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चंस में डिवाइड किया जाता है। तो पार्ट वन में आपसे फिफ्टी क्वेश्चन में ट्वेंटी क्वेश्चन जी के रीजनिंग के होते हैं और थर्टी क्वेश्चन आपके किसके होते हैं? पैडागोजी के होते हैं, जो कि टीचिंग एप्टीट्यूड से संबंधित होते हैं। और सेकंड पार्ट भी आपका फिफ्टी क्वेश्चन का होता है, जिसमें फिफ्टी क्वेश्चन आपसे नॉलेज ऑफ सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं। जिस भी सब्जेक्ट के आप टीचर बनने जा रहे हैं अपने फ्यूचर में, तो जिस भी सब्जेक्ट के बेस पर आपने ये LT का एग्ज़ाम दिया है तो उस सब्जेक्ट के फिफ्टी क्वेश्चन आपसे पार्ट टू में पूछे जाते हैं। तो पार्ट वन जो होता है वो सभी के लिए कंपलसरी होता है, सेम होता है, और पार्ट टू जो होता है वो सभी सब्जेक्ट के लिए अलग अलग फिफ्टी क्वेश्चन का ग्रुप होता है, ठीक है। तो अभी मेरे पास यहाँ पर मैथ्स वालों का है, तो मैथ्स के फिफ्टी क्वेश्चन हम देखेंगे। इसमें थोड़े बहुत क्वेश्चन फिजिक्स के भी ऐड किए होते हैं, ठीक है। तो अभी मेरे पास बुकलेट बी है, ठीक है। तो आप यहाँ से फिफ्टी क्वेश्चन का सॉल्यूशन देख सकते हैं, जो भी मैथ यानी कि मैथ साइंस वाली स्ट्रीम से LT का पेपर दिए हैं। तो स्टार्ट कर लेते हैं अपना क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास है, फोटोन किस सांख्यिकी को पालन करते हैं? तो इसमें सही आंसर होगा बोस आइंस्टीन, क्योंकि इनका जो पार्टिकल्स होते हैं वो इंटीजर स्पिन होता है, यानी कि पूर्णांक होता है, ठीक है। तो बोस आइंस्टीन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगर आपसे फर्मियन का पूछा जाता तो फर्मियन का यहाँ पर फर्मी डिराक आंसर होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमसे पूछा है, वैद्युत संधारित्र यानी कि कैपेसिटर की जो कैपेसिटेंस होती है, कैपेसिटी होती है, वो किस पर निर्भर करती है? किसी भी इलेक्ट्रिकल कैपेसिटेंस की जो कैपेसिटी होती है वो किस पर डिपेंड करती है? तो यहाँ पर आपको फॉर्मूला आना चाहिए, ठीक है। कैपेसिटी का क्या होगा, ये आपका फॉर्मूला है। इसमें ए जो होता है वो आपका क्षेत्रफल होता है, यानी कि एरिया होता है, एरिया ऑफ प्लेट्स होता है, और डी जो होता है वो डिस्टेंस बिटवीन प्लेट्स होता है, यानी कि दूरी होती है। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन में आपको क्षेत्रफल कहीं नहीं दिख रहा है, लेकिन डिस्टेंस दिख रही है, तो ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, निम्नलिखित में से कौन सा आर का उपसमुच्चय संवृत है? तो इसमें जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका option D, pi upon N square plus one N Z. इसमें जो वैल्यू एन है तो वो बढ़ने पर ज़ीरो की ओर जाती है, लेकिन ये जो ज़ीरो है उसको इंक्लूड नहीं करता है, ठीक है। इसलिए आंसर आपका ऑप्शन डी होगा, और क्योंकि इसमें सभी लिमिट पॉइंट्स जो है वो शामिल है तो इसलिए ऑप्शन डी आपका इसमें करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, zero point sorry zero degree Celsius पर ऑक्सीजन अणु की जो रूट मीन स्क्वायर वैल्यू है, ठीक है, वी आर एम एस बोलते हैं, रूट मीन स्क्वायर वैल्यू, तो इसका मान बताना है हमको। तो देखिए फॉर्मूला किस प्रकार से होगा, root three K T upon M. M यहाँ पर क्या है, मास ऑफ मॉलिक्यूल यानी कि अणु का द्रव्यमान है। टी क्या होता है, टेम्परेचर होता है, आपको पता ही है। और के क्या है, के बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, बोल्ट्जमैन नियतांक बोल सकते हैं, ठीक है, वो है। तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड यानी कि two seventy three point one five kelvin पर ऑक्सीजन अणु की जो स्पीड होती है वो आर एम एस अगर हम निकालेंगे, वी आर एम एस अगर हम निकालेंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगी, four six one metre per second. तो इसीलिए आपका जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट ऑप्शन है, वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें बोला है न्यूनतम घात का बहुपद जो साइन एक्स का बिंदुओं एक्स इक्वल टू ज़ीरो या पाई बाई टू तथा एक्स पर सन्निकटन करता है। इसको आप इंग्लिश में पढ़ के अच्छी तरह समझ लीजिए। The polynomial of least degree that approximates sin x at the points x equal to 0 pi by 2 and pi is। तो पाई की वैल्यू हमें यहाँ पर बतानी। तो देखो यहाँ पर साइन एक्स के लिए जब हम न्यूनतम घात बहुपद निकालेंगे तो उसके लिए लॉरेंस इंटरपोलेशन वाला जो रूल है उसको हम यहाँ पर फॉलो करेंगे। तो किस प्रकार से होगा, P x equal to four upon pi x bracket one minus x upon pi. तो ये आंसर होगा। अब ऑप्शन में देखेंगे तो ये हमें दिख रहा है ऑप्शन में, कहाँ पर दिख रहा है, ये फर्स्ट वाला ही दिख रहा है आई थिंक, हाँ फर्स्ट वाला, फर्स्ट वाला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला क्वेश्चन है आव्यूह दिया है आपको, एक मैट्रिक्स दिया है, इसका हमें बताना है कि कोई वास्तविक अभिलाक्षणिक मान नहीं होंगे यदि। तो देखो सबसे पहले देखो ये एक रोटेशन मैट्रिक्स है, ठीक है। इसकी जो अभिलाक्षणिक वैल्यू होंगी वो किस प्रकार से होगी, ई आई थीटा और ई की पावर माइनस आई थीटा, ठीक है। ये वैल्यू रियल तब होंगी जब क्या होगा, थीटा इक्वल टू ज़ीरो या फिर थीटा इक्वल टू पाई होगा, अदरवाइज ये वैल्यू जो होंगी कॉम्प्लेक्स हो जाएंगी, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, zero is less than, sorry theta is greater than zero but less than pi, ठीक है। तो फर्स्ट वाला आंसर हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सेवन, कोटि एट के चक्रीय समूह जी के जनकों की संख्या बतानी है हमको यहाँ पर क्या होगी। देखो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, phi n equal sorry phi n, जहाँ पर जो एन है वो कितना दिया है हमें, एट दिया है क्वेश्चन में, ठीक है। कोटि यानी कि एन हमको क्या दिया है, एट दिया है। तो फाइव एट Equal to eight one minus one upon two equal to, अब इसको सॉल्व करेंगे तो कैसे सॉल्व होगा, इसका करेक्ट आंसर फोर आ जाएगा, ठीक है, सॉल्व करके। तो ऑप्शन बी इसमें सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान स्थिर द्रव्यमान का दुगना हो जाए तो वेग का मान, तो देखो यहाँ पर जैसा जैसा हमसे बोला है हमें वैसा ही करना है, ठीक है। Root one minus V square upon C square. तो यहाँ पर सी क्या होता है, प्रकाश की चाल होती है, गति होती है, और वी क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की गति होती है, ठीक है। तो देखिए करेक्ट आंसर यहाँ पर बन जाएगा equal to two point five nine eight into ten की पावर एट मीटर पर सेकेंड। तो करेक्ट आंसर कौन सा हुआ इसमें, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन सी इसमें सही उत्तर हो जाएगा। अगला है, यदि टी एक रेखीय रूपांतरण है, टी इस प्रकार से वैल्यू दी है, तो टी व्युत्क्रमणीय है यदि, तो देखो टी व्युत्क्रमणीय होगा यदि व्युत्क्रमणीयता जो होगी वो शून्य नहीं है। देखो कैसे होगा यहाँ पर, T determination T equal to alpha beta and gamma, तो इस तरह से ही बनेगा, ठीक है। तो देखिए हम इसको इस प्रकार से लिखेंगे, तो देखिए आपका जो ऑप्शन आपका इसमें आ रहा है डी, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पर सही बन रहा है, ठीक है, आंसर इसमें डी हो जाएगा। नेक्स्ट हमको मैचिंग करवानी है, किस प्रकार से होगी मैचिंग देखिए। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन ए है, इसको हम मैच कराएंगे यहाँ पर टू नंबर वाले से, ठीक है। दूसरा वाला ऑप्शन बी जो है इसको हम मैच कराएंगे थर्ड वाले से। तीसरा वाला जो हमारा होगा ये हमारा मैच होगा फोर्थ वाले से, और लास्ट हमारा बचेगा। तो इस तरह से आपका कौन सा ऑप्शन सही हो रहा है इसमें, A two B three C four, A two B three C four and D one, तो आपका ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, यदि कॉस लॉग ई आई की power I equal to x plus I Y, तो एक्स और वाई का मान बताना है कितना होगा। तो इसमें यहाँ पर सही उत्तर है x equal to minus one and y equal to minus one, but ऐसा कोई ऑप्शन इसमें दिया नहीं गया है। वैसे इसका जो मैंने सॉल्व किया answer x equal to minus one और y equal to minus one आया, तो इसमें किसी भी ऑप्शन में ऐसा नहीं दिख रहा क्योंकि यहाँ पर एक में यहाँ माइनस है, एक में यहाँ पर माइनस है, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन को मैं छोड़ रही हूँ, फिर अगर मेरा आंसर ये आ रहा है तो। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमें मैचिंग करानी है फिर से।
मैचिंग में सबसे पहले हमको दिया है माइक्रोवेव आवृत्ति का सोर्स, तो ये मैं मैच कराऊंगी टू से, मैग्नेट्रॉन से। इंफ्रारेड आवृत्ति का स्रोत दिया गया है, इसको परमाणु एवं अणुओं का कंपन। गामा किरणों का स्रोत दिया गया है नाभिक रेडियो एक्टिव विघटन, और एक्स किरणों का स्रोत है आंतरिक कक्षा के इलेक्ट्रॉन। तो ऑप्शन हमारा कूट में ए सही है इसमें, ठीक है। अगला देखते हैं, इसमें दिया है डैश द्वारा जनित सदिश समिष्ट की बीमा होगी। तो देखिए इसको हम, ये जो क्वेश्चन हमें दिया गया है इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, one minus one two two four ten three minus two और सेवन, इस तरह से लिख सकते हैं। और फिर इसको सॉल्व करेंगे। कैसे सॉल्व करेंगे आपको आता है ना इसको सॉल्व करना, आप नोट पैड ले लीजिए या फिर नोटबुक ले लीजिए, उससे करेंगे। कैसे करते हैं, सबसे पहले फर्स्ट वाली रो का लेते हैं और जो फर्स्ट वाली रो होती है और फर्स्ट वाला कॉलम होता है उसको छुपा के जो बाकी अंदर बचे हैं उनकी आपस में मल्टीप्लाई होती है, ठीक है। तो इस तरह से होती है वन इंटू, आप, मैं आपको लिख के देती हूँ, आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, four seven minus minus two into ten, ठीक है। फिर उसके बाद किसका साइन लगेगा, माइनस का साइन लगता है, फिर टू की बारी आएगी, ठीक है। मैंने कॉपी में सॉल्व कर रखा है, उसी तरह से आप भी इसको सॉल्व करके देख सकते हैं। अभी मैं यहाँ पर स्क्रीन पर ज़्यादा स्पेस नहीं हो रहा है इसलिए आपको इतना बता देती हूँ, फिर आप इसको सॉल्व करेंगे और आंसर मैं आपको बता दूँगी कितना आ रहा है, ठीक है। तो देखिए इसका जो सॉल्व करके होगा ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, टू। आंसर इसका क्या बनेगा, टू होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, इसमें पूछा है आपका एक कृष्णिका के विकिरण के स्पेक्ट्रम के लिए निम्न में से कौन सी सांख्यिकी प्रयोग की जा सकती है। तो सही उत्तर इसमें होगा बोस आइंस्टीन सांख्यिकी। अगला क्वेश्चन है, यदि आर ये वैल्यू दी गई है तो बताना है कि वी की पावर टू are की पावर एन बराबर है किसके। तो देखिए इसको मैं सॉल्व करके आपको दिखाती हूँ कि ये किस तरह से सॉल्व होने वाला है। यहाँ पर ऊपर मोड भी है, one upon R square R R square. आप इसको कॉपी में भी लिख सकते हैं अगर आप अदर एग्ज़ाम की भी तैयारी कर रहे हैं जो कि मैथ्स के क्वेश्चन से संबंधित है। तो इस तरह से ये सॉल्व होने वाला है, one upon R square R N R की पावर एन प्लस वन। अब इसको थोड़ा सा और अगर मैं लिखूँ इजी करके तो ये ऐसे लिखेंगे, one upon R square N N plus one R की पावर एन। तो देखिए इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एन एन प्लस वन तो ऐसे लिखेंगे और जो ये आर स्क्वायर है उसको ऊपर भेजेंगे तो ये जो एन होगा ऊपर वाला तो उसकी पावर कितनी हो जाएगी, माइनस टू हो जाएगी। तो ये आपका करेक्ट हो रहा है। अब ये हमको दिया है ऑप्शन किसमें, डी में दिख रही है ना ऐसी वैल्यू सेम, ऑप्शन डी में एन एन प्लस वन फिर आर की पावर एन माइनस टू। तो देखिए ऑप्शन डी इसमें करेक्ट हो जाएगा।
अगला देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 66 क्या है। क्वेश्चन नंबर 66 का जो आंसर है आपको डायरेक्ट मैं बता रही हूँ, जो कि है फर्स्ट वाला आंसर इसका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एच इक्वल टू एम और ब्रैकेट में ये वैल्यू जो दी गई है ये बिल्कुल सही है। यहाँ पे, यहाँ पे जो है we can approximate the harmonic mean यानी कि एच, ठीक है, तो फर्स्ट वाला इसका आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, वन मीटर लंबाई के एक रॉड अपनी लंबाई के अनुदिश 0.6 सी की गति से गतिशील है। रॉड के साथ गति करने वाले प्रेक्षक के लिए उसकी लंबाई कितनी प्रेक्षित होगी? तो हमें बताना है कि यहाँ पर कितनी इसमें लेंथ है, ठीक है। तो जो ये क्वेश्चन है वो स्पेशल रिलेटिविटी से संबंधित है, जिसमें लेंथ कॉन्ट्रैक्शन फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, जो कि क्या है, L equal to L naught root one minus nu square upon C square, ठीक है। तो यहाँ पे जो एल नॉट है वो क्या है, वन मीटर होगा, ठीक है, यूनिट के लिए वन मीटर होगा। वी इसमें ज़ीरो पॉइंट सिक्स दिया गया है गति, यानी कि v equal to zero point six C दिया है, और जो सी होता है वो क्या है, स्पीड ऑफ लाइट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो रॉड की लेंथ है वो कितनी होगी, वन मीटर होगी। आंसर इसमें क्या आ जाएगा, वन मीटर आएगा, क्योंकि जो ऑब्जर्वर है और जो रॉड है वो सेम ही रेफरेंस पे, जो कि सेम रेफरेंस फ्रेम है ना, उसी पे दोनों है, ठीक है। तो इसमें वन मीटर सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतःकेंद्रित घन चालक बीसीसी लैटिसेस के पैकिंग फ्रैक्शन का मान क्या है। पैकिंग फ्रैक्शन आप सभी को पता है, volume of atoms in the unit cell upon volume of the unit cell, ठीक है। तो इसलिए बीसीसी पैकिंग फ्रैक्शन देखेंगे तो वो किसके इक्वल आ जाएगा, ऑप्शन ए के इक्वल आ जाएगा, zero point six eight zero. Next question है, निम्न में से कौन सा वाक्य सही नहीं है। तो देखिए सही नहीं है पूछा, यानी कि गलत वाक्य आपको बताना है। पहला दिया गया है तुल्यता संबंध का प्रतिलोम भी तुल्यता संबंध है, तो ये सही है। किसी समुच्चय पर दो तुल्यता संबंधों का प्रतिच्छेदन समुच्चय पर तुल्यता संबंध है, ये भी सही है। लेकिन जो सी दिया गया है किसी समुच्चय पर दो तुल्यता संबंधों का सम्मिलन समुच्चय पर तुल्यता संबंध है, ये आपका रॉन्ग हो जाएगा, क्योंकि ये ज़रूरी नहीं कि जो सम्मिलन के बाद जो संबंध बनेगा वो ट्रांजिटिव ही हो, ठीक है, ये ज़रूरी नहीं होता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। एक कोष्ठ में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है, तो अगर हमें एक कोष्ठ में अधिकतम इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालनी है तो हमें एक शेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या देखनी होगी। तो एक शेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या के लिए सूत्र क्या होता है, फॉर्मूला टू एन स्क्वायर, जहाँ पे जो एन होता है वो सेल की प्रिंसिपल जो क्वांटम नंबर है वो होता है, ठीक है। एन क्या होता है, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ठीक है।
तो टू एन स्क्वायर कहाँ दिया है ऑप्शन में? ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इसका। अगला है फलन ई की पावर एक्स सेक एक्स का मूल बिंदु के सापेक्ष विस्तार करने पर विस्तार का जो तीसरा पद है वो कौन सा होगा? तो विस्तार का तीसरा पद ई की पावर एक्स और सेक एक्स का हमें अगर विस्तार करें तो सबसे पहले हम ई की पावर अगर एक्स का विस्तार करेंगे तो कैसे होगा वो? One plus x plus x square upon two plus x की power three upon six plus dot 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 dot, ठीक है। अगर हम सेक एक्स का करेंगे तो सेक एक्स में होगा one plus x square upon two plus five x की power four upon twenty four plus dot dot dot. अब ई की पावर एक्स और सेक एक्स दोनों के एक साथ विस्तार करने से पहले हमें मल्टीप्लाई करना होगा पहले किन्हीं दो पदों को। तो इसमें क्या होगा, ई की पावर एक्स सेक एक्स क्या बनेगा, हमें दो लोगों को प्लस करना है, सॉरी मल्टीप्लाई करना है। वन प्लस एक्स प्लस पहले वाले का हमने कुछ चीज़ें ले ली, पद ले लिया और दूसरे वाले को भी ले लिया और दोनों की मल्टीप्लाई कर दी, ठीक है, प्लस डॉट डॉट डॉट। तो इसमें जो थर्ड पद आएगा वो क्या आएगा, एक्स स्क्वायर के रूप में होगा। किसके रूप में होगा, एक्स स्क्वायर के। तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमें मैचिंग करानी है, ठीक है, मैचिंग करानी है। तो देखिए ए को हम मैच कराएंगे फर्स्ट से, बी को थर्ड से, सी को फोर्थ से और डी को टू से। तो इस तरह से आपका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, हमें ये सीरीज़ दी गई है और हमें बताना है कि प्लस एन पदों तक का योग कितना होगा बताना है यहाँ पर, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो आंसर निकल के आपका आएगा ये आएगा tan n plus one, tan inverse n plus one minus pi by three, ठीक है, pi by four, sorry pi by four. तो आपका ऑप्शन डी इसमें सही होगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमको दिया गया है, यदि जी एक अन अबेलियन 125 कोटि का समूह है तो जी के केंद्र में कितने तत्व होंगे? तो सही उत्तर इसका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी 125, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हमें मैचिंग करवानी है फिर से, पदार्थ दिए हैं और उनके जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होते हैं उनसे हमें मैच कराना है, ठीक है। तो देखिए पहले को हम मैच कराएंगे टू से, हवा जल का कितना होता है 1.30 और हवा का कितना होता है 1.52, क्राउन ग्लास का कितना होता है, इसका होता है 1.65 और फ्लिंट ग्लास का होता है 1, ठीक है। तो आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा यहाँ पर कूट में। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा गलत है बताना है हमको, ठीक है, गलत कौन सा बताना है। देखिए यहाँ पर ठोसों के ऊर्जा बैंड पॉली एक्सक्लूजन सिद्धांत का परिणाम है, कुचालक का जो कुचालक का जो चालन बैंड होता है वह व्यवहारिक रूप से खाली होता है। ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर अर्धचालक क्या हो जाता है, कुचालक बन जाते हैं और त्रिसंयोजक परमाणु ग्राही परमाणु भी कहलाते हैं। तो देखिए यहाँ पर सभी कथन, सारे स्टेटमेंट जो दिए गए हैं वो सभी ट्रू हैं। तो आपको जो क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स है इसमें एक मार्क्स मिलेगा क्योंकि इसमें क्वेश्चन ही इसमें गलत दिया गया है, ठीक है।
अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास? देखिए, अगला क्वेश्चन हमारे पास है, यदि इस वैल्यू तब इसका मान बताना है हमें, ठीक है। समाकलन जो लिमिट दी गई है एक से दो के लिए हमें इसका मान बताना है। तो समाकलन करके इसका मान क्या होगा बताना है। तो जो आर इसको करने के लिए आर टी का जो का है, इसका टी के सापेक्ष क्या करना पड़ेगा, अवकलन करना पड़ेगा और दोनों वेक्टरों का डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे और लास्ट में t equal to one, t equal to two, इसके बीच इंटीग्रल करेंगे, ठीक है। तो इंटीग्रल का मैं आपको सॉल्यूशन बता देती हूँ कैसे होगा। Four into t plus one t plus two, one into t plus two into t, ठीक है। इस तरह से इसको सॉल्व करने पे आंसर सिक्स आ जाएगा, तो आपका ऑप्शन बी सिक्स हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन हमको दिया गया है, आ, ये एक वृत्त का जो समीकरण दी गई है जिसमें केंद्र बताया गया है कि माइनस वन माइनस वन है और त्रिज्या इकाई हो, इसमें बिंदु पी जीरो अल्फा पर स्पर्श करें तो, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, ठीक है, ऑप्शन डी इसमें सही होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अनुनादी आवृत्ति W two minus W one पर बल फोर्स दोलित्र की बैंड चौड़ाई होगी, जहाँ पर टी क्या होता है, विश्रांति काल होता है। तो आप सभी को अगर ये फॉर्मूला पता होगा W two minus W one equal to one upon two T, ठीक है, one upon two T. T क्या होता है, विश्रांति काल होता है, ठीक है, रिलैक्सेशन जो टाइम बोलते हैं हम इसको। तो देखिए कहाँ पर दिख रहा है वन अपॉन टू टी, तो वन अपॉन टू टी हमें दिख रहा है ऑप्शन डी में, तो ऑप्शन डी हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमको दिया गया है कि which of the following represent a line parallel to imaginary axis that divides complex plane into two parts. तो यहाँ पर y जो होगा वो ज़ीरो और y अनंत, इन दोनों के बीच में होगा। तो कैसे होगी इक्वेशन, अगर y ज़ीरो और अनंत के बीच में है तो a plus आई वाई होगा हमारे पास, और देखिए तो सबसे पहला ऑप्शन इसमें हमें सही दिख रहा है, ठीक है, ऑप्शन पहला इसमें बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जो y है वो ज़ीरो और अनंत के बीच में है। अगला देखिए, सामान्यतः ठोस में सीपी का मान सीवी से तीन से पाँच परसेंट अधिक होता है, इसका जो है कारण क्या है? इसका कारण है work associated with volume change, तो ऑप्शन ए इसमें सही हो जाएगा, ठीक है, work associate with volume change. अगला क्वेश्चन में हमको मैचिंग करानी है, कलर को उसकी वेवलेंथ रेंज कितनी होती है बताना है हमको। तो देखिए जो लाल रंग है उसकी वेवलेंथ कितनी होती है, सिक्स ट्वेंटी से सेवन एट्टी नैनोमीटर। पीला की कितनी होगी बताइए, पीले की जो वेवलेंथ होगी वो होगी फाइव सेवेंटी से फाइव नाइन्टी और हरे की होगी फाइव हंड्रेड से फाइव सेवेंटी और नीले की होगी फोर फिफ्टी से फाइव हंड्रेड। तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला हमको दिया गया है समानांतर तलों में इतना इतना है, इनके बीच की हमें डिस्टेंस निकालनी है। दो पैरेलल प्लेन्स दिए गए हैं, उनके बीच की डिस्टेंस निकालनी है। तो यहाँ पर जो दोनों ही प्लेन्स दिए गए हैं वो सामान्य वेक्टर के समान है, है ना, बिल्कुल जनरल वेक्टर के ही समान है। तो इसलिए अगर हमें दूरी कैलकुलेट करनी है इसमें तो हमारा इसमें आंसर बनेगा five upon three root fourteen, ठीक है। आंसर आपका बनेगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए, सरल आवर्त गति में स्थितिज ऊर्जा अधिकतम होती है। तो हमें बताना है जो सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है उसमें मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो कब होती है, किस कंडीशन में होती है। तो ये होती है मैक्सिमम डिस्टेंस पर, सॉरी डिस्प्लेसमेंट पर, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट पर। क्यों? क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी डिस्प्लेसमेंट के साथ ही चेंज होती है, इसलिए ये आंसर हमारा डिस्प्लेसमेंट में जाएगा, मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमको दे रखा है आंशिक अवकलन समीकरण है, इसका हल हमें निकालना है कि z equal to कितना होगा, तो इसका हल z equal to x y हो जाएगा। अगला हमको बताना है कि मैक्सवेल के समीकरण को सही रूप से कौन दिखा रहा है, तो कर्ल एच यहाँ पर आंसर आपका बन जाएगा ऑप्शन डी। ऑप्शन डी इसमें बिल्कुल सही हो जाएगा, जो मैक्सवेल की समीकरण है ऑप्शन डी के अनुसार बिल्कुल सही है। अगला देखिए, नेक्स्ट आपको बोला है आ, कौन सा कथन असत्य है बोला है, ठीक है। तो यहाँ पर आर एक तत्समक संबंध नहीं है, जो ये कथन है वो आपका गलत कथन है। अगला देखिए, इसमें हमें कुछ तथ्य दिए गए हैं और इन तथ्यों के संबंध में नीचे उपग्रह दिए गए हैं। अब हमें बताना है कि इसमें कौन सा सत्य कथन है। क्वेश्चन नंबर कौन सा है ये, 88। तो देखिए इसमें पहला कथन असत्य है, दूसरा कथन सही है, तीसरा कथन भी सही है और चौथा कथन भी सही है। तो तीनों कथन सही है, तो यानी कि सत्य कथन में हमको तीनों चाहिए। कूट में यहाँ पर कहीं भी तीनों ने दिया गया है, दूसरा, तीसरा और चौथा। इस तरह से इसमें एक ऑप्शन है होना चाहिए था पर नहीं है, तो ये भी आपका एक बोनस मार्क्स बनता है, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन भी आपका गलत दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 89 है, इसमें एक निश्चित समाकलन दिया गया है, उसका हमें वैल्यू निकालनी है। किस तरह से निकालेंगे इसको सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पर हम। तो देखिए कैसे होगी, x की पावर थ्री अपॉन थ्री और लिमिट जो होगी इसकी माइनस वन से वन तक होगी। अब हम इसको अंदर रखेंगे तो वन की पावर थ्री और नीचे थ्री रह जाएगा, तो वन का माइनस, सॉरी माइनस का साइन लगता है ना, फिर जब दूसरी लिमिट को लेते हैं तो माइनस वन फिर इस तरह से अपॉन थ्री हो जाएगा। तो देखो इसको सॉल्व करेंगे तो वन का क्यूब वन हो जाएगा, माइनस वन का क्यूब माइनस वन होगा। तो देखो ऐसे सॉल्व कर सकते हैं, one upon three minus minus one upon three, तो कितना आ जाएगा आंसर टू अपॉन थ्री। तो यहाँ पर ऑप्शन में टू अपॉन थ्री दिख रहा है ऑप्शन डी में। अब नेक्स्ट दिया गया है आपको क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का आपका जो आंसर है वो है ऑप्शन, इसमें आपका ऑप्शन होना चाहिए इस प्रकार से कुछ is not equal to zero, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को भी मैं रखूँगी बोनस मार्क्स में, क्योंकि ये क्वेश्चन भी मुझे गलत लग रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन्टी वन में सही कथन का चयन करना है, हमें सही बताना है कौन सा है। देखिए सभी स्थैतिकल्प प्रक्रिया उत्क्रमणीय है, ये कथन आपका गलत है। सभी उत्क्रमणीय रिवर्सिबल प्रोसेस आर क्वासिस्टैटिक, तो ये आपका कथन सही है। रुद्धोष्म प्रक्रिया स्थैतिकल्प है होती है, तो ये आपका गलत कथन है। समतापी प्रक्रिया स्थैतिकल्प है, तो ये सही है। तो बी और डी कथन इसमें सही आ रहे हैं, ठीक है, बी और डी कथन सही आ रहे हैं, तो आपका ये भी क्वेश्चन आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, क्योंकि एक ही चयन करना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं जिन जिन मार्क्स पे, जिन जिन क्वेश्चन पे आपको डाउट है तो आप उसको बाद में अपने बोनस मार्क्स के लिए ऐड कर सकते हैं उन क्वेश्चंस को। क्वेश्चन नंबर 92 देखिए, इसमें हमसे पूछा है एच न्यू ऊर्जा की प्रकाश स्पंद संबंधित जड़त्वीय द्रव्यमान क्या होगा। द्रव्यमान यानी कि एम निकालना है हमको, ठीक है। तो ई अपॉन सी स्क्वायर को हम H nu H nu upon C square भी लिख सकते हैं, ठीक है। जहाँ पे एच क्या होता है, प्लांक कांस्टेंट होता है, न्यू क्या होती है, फ्रीक्वेंसी होती है, एम आपको पता है मास होता है, और ई आपकी क्या होती है, एनर्जी होती है। तो H nu upon C square हमको दिख रहा है, ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 93 है, इसका हमें न्यूनतम मान मिनिमम वैल्यू निकालनी है। कैसे निकालेंगे, अगर हम आर का एवरेज करेंगे, एवरेज ऑफ ऑफ आर करेंगे तो one plus two plus three plus four plus five upon five हो जाएगा, जिसका कि आंसर थ्री आ जाएगा। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई हमारी, थ्री आ गई, तो ऑप्शन सी इसमें सही है। कौन सा कथन असत्य है बोला है, तो पहला है diamagnetic property does not depend on temperature, असत्य बोल हमें छांटना है, तो ये तो हमारा सही है। Paramagnetic property depends on temperature, ये भी हमारा कथन सही है। Paramagnetic property does not depend on temperature, तो ये कथन हमारा गलत है, क्योंकि पहला ये बी सही है ना, तो सी हमारा गलत हो गया। और डी है ferromagnetic property depends on temperature, तो डी सही है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर आपका जो कौन सा वाला बताया मैंने आपको, सी, ठीक है, क्योंकि पैरामैग्नेटिक जो अनुचुंबकीय गुण होता है वो तापमान पर निर्भर नहीं करता है बोला इसमें, ठीक है, जबकि करता है, तो ऑप्शन सी आ जाएगा इसमें। अगला है क्वेश्चन नंबर 95, हमें दिया गया है रोज़ शब्द दिया गया है और इसका हमें बताना है कि प्रोबेबिलिटी क्या होगी कि कम से कम एक वॉवल्स आए। तो पहले हम देखेंगे रोज़ में कितने वॉवल्स हैं, दो वॉवल्स हैं टोटल, ठीक है, दो वॉवल्स हैं। अगर हम इसको आ, देखेंगे कितने कॉम्बिनेशन इसके बन रहे हैं रोज़ वाले लेटर में। तो देखो R O R S R E O S O E और एस ई तो यहाँ से कितने कॉम्बिनेशन बन गए? टोटल नंबर ऑफ़ कॉम्बिनेशन हो गया हमारे पास छः। अगर हम ऐसा कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन बनाएँ जिसमें एटलीस्ट वन वॉवल इंक्लूड हो तो बनेगा R O R E O E O S और एस ई तो वॉवल्स के साथ कॉम्बिनेशन बनाने पे हमें कितने वॉवल मिल गए? तीन, चार, पाँच कॉम्बिनेशन मिल गए, ठीक है? तो अब हमारी जो प्रोबेबिलिटी है वो क्या होगी कि number of at least one vowel वाला कॉम्बिनेशन ऊपर रखेंगे हम प्रोबेबिलिटी निकालने के लिए और टोटल नंबर ऑफ़ कॉम्बिनेशन वाले जो होंगे पेयर वो कितने हैं? सिक्स हैं। तो फाइव अपॉन सिक्स होगा तो ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अगला है, एक मोटे लेंस की मोटाई और और बढ़ाने पर इसकी फोकस दूरी क्या होती है? तो अगर on increasing the thickness of a thick lens its focal length will be increase बढ़ेगी। Because जो थिकर लेंस होता है thicker lens lens means a larger distance for a light to travel through यानी कि जो थिकर लेंस का मतलब है, वो क्या होता है लार्जर डिस्टेंस चूज़ करना जो कि लाइट के लिए ट्रैवल करने के लिए होगी, जो कि डिक्रीज़ करता है लेंस की पावर को। तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नाइन्टी सेवन में हमें इसका हल निकालना है, कितना होगा? तो देखिए इसका अगर हमें हल निकालना है तो y double dash y dash upon x equal to zero. इसका हल कैसे निकालेंगे हम? Y equal to ई की power minus x upon two और ब्रैकेट में a cos root three upon two x bracket बंद plus b sine bracket root three upon two x और बड़ा वाला ब्रैकेट भी बंद, ठीक है? तो इस तरह से आपका ऑप्शन सी इसमें करेक्ट हो गया, ठीक है? ऑप्शन सी करेक्ट हो गया। आप देखते हैं नेक्स्ट तीन क्वेश्चन अभी हम हम पे और बचे हैं। इसमें बोला है समघन एससी कोष्ठ की आणविक त्रिज्या है। तो रेडियस बतानी है आपको, अगर डायमीटर आपके पास ए है, मान लो डायमीटर ए है तो diameter of the atom is twice than radius, ठीक है, ट्वाइस the radius मतलब कि जो डायमीटर होगा वो रेडियस का दुगना होगा। तो two R equal to A लिख सकते हैं हम, रेडियस क्या होगा, डायमीटर का दुगना हो गया, R equal to A upon two आ जाएगा हमारे यहाँ से, रेडियस निकालनी थी तो R equal to A upon two कहाँ पर है, ऑप्शन ए में है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the ratio between the probabilities for spontaneous and stimulated emission varies with, तो this is proportional to one upon V three, where V क्या होगा, V is the frequency of emitted radiation, ठीक है, तो वी थ्री करेक्ट आंसर आपका इसमें ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है, यदि बी एम एन बीटा फलन हो तो जहाँ एम जो छोटा है ज़ीरो से, एन छोटा है ज़ीरो से, तब समाकलन इसका मान क्या होगा? तो इसका समाकलन का जो आंसर आएगा आपका ऑप्शन सी निकल के आएगा टू बी, जिसकी वैल्यू सिक्स और फोर है, ठीक है। तो आई होप आपके लिए ये हेल्पफुल रहा होगा। आपके जितने भी मार्क्स इसमें मैथमेटिक्स में आ रहे हैं वो देखिए, और बोनस वाले क्वेश्चन में आने आपको जो बताए थे उसमें भी आप अपना एक एक मार्क्स ऐड कर सकते हैं। सो नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं इसका पार्ट वन की वीडियो दे दूंगी, जिसमें आपके फिफ्टी क्वेश्चन हैं जो कि सभी के लिए सेम है, रीजनिंग, जीके और साथ में पेडागॉजी वाले क्वेश्चन। इसके अलावा आपको किसी भी और सब्जेक्ट का सॉल्यूशन चाहिए जैसे कि एसएसटी, इंग्लिश, हिंदी, तो आप मुझको टेलीग्राम पर क्वेश्चन पेपर भेज सकते हैं, वहाँ से मैं सॉल्व करके आपको वीडियो दूंगी, ठीक है। सो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।